Okay so hello everyone, स्वागत है आप लोग का मेरे YouTube channel Rohit haircut tutorial में। और आज हम लोग करने वाले हाइलाइट्स, और हाइलाइट्स के लिए हम यूज़ करेंगे एक नॉर्मल सा ट्यूब लॉरियल का, जो कि काफ़ी ज़्यादा लोगों को पता है कि हाइलाइट्स उससे काफ़ी अच्छी तरीके से आता है। तो किस तरह से हम वेविंग निकालेंगे और कैसे हमें करना है पूरा डिटेल में वीडियो देखेंगे। तो सेक्शनिंग आप लोग ने देखा, बेसिक सेक्शन निकाला है, टॉप एरिया पर हमने क्राउन में एक बॉक्स सेक्शंस निकाला है और ईयर टू ईयर सेक्शंस निकाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग ग्लव्स पहनेंगे और हम यूज़ करने वाले हैं 12.3, जिसका आप लोग मिक्सिंग रेशियो देखोगे किस तरह है और इसे किस तरह मिक्स करके हमें लगाना है, वेविंग किस तरह निकालना है और किस तरह हमें पूरा प्रॉपर प्रोसीजर करना है, वीडियो में देखिए। तो चलिए, 12.3 जो है वो गोल्डन वेरी लाइट ब्राउन है और काफ़ी बेहतरीन सा शेड देता है और काफ़ी समझ लीजिए कि चॉकलेट टाइप का शेड आता है। तो चलिए हम लोग इसे निकालते हैं और निकालने का हम लोग इसको मिक्सिंग रेशियो भी दिखाएंगे। तो ट्यूब हम लोग एक पूरा निकाल रहे हैं क्योंकि हमारा हेयर्स का लेंथ आपने देखा कि काफ़ी बेहतर लेंथ है, काफ़ी लॉन्ग लेंथ है। तो चलिए हम इसे निकाल लेते हैं। ये पूरा टोटली क्रीम हम निकालने के बाद में हम इसमें करेंगे डेवलपर। डेवलपर आप लोग इसमें थर्टी वॉल्यूम का यूज़ करेंगे। थर्टी वॉल्यूम का इसलिए क्योंकि हम जिस हेयर्स पर हाईलाइट करने वाले वो वर्जिन हेयर हैं। तो इसका मिक्सिंग रेशियो देखिए वन इस टू टू है, यानी कि आप लोग को जितना ट्यूब लोगे उसका आप लोग को डबल लेना है डेवलपर। तो हम लोग थर्टी वॉल्यूम से यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमें जितना हमारा लिफ्टिंग चॉकलेट वाला लुक चाहिए, जो हाईलाइट्स, वो हमारा थर्टी वॉल्यूम से अच्छा खासा आ जाएगा। तो चलिए इसे अच्छे तरीके से मिक्सिंग करते हैं। आप लोग जब भी डेवलपर और क्रीम को मिक्स करोगे तो बहुत ही प्रॉपर तरीके से मिक्स होना चाहिए। जितना ही अच्छी तरीके से मिक्स होगा उसका कलर उतना ही बेहतरीन आएगा। तो हमने मिक्सिंग कर लिया है। अब हम आते हैं हेयर्स पर। तो देखिए फॉयल भी हमने अच्छी तरीके से कट कर लिया है। तो जब भी आप लोग कलर करोगे आप लोग का क्रीम तैयार होना चाहिए, फॉयल पेपर कट होके पूरा रेडी होना चाहिए। तो स्टार्ट करोगे नेप एरिया से, और नेप एरिया में अगर हम लोग क्यों यूज़ करते हैं मैं आप लोग को बताता हूँ। हम लोग कलर करते हुए फ्रंट के लुक तक आते हैं और जब हम बैक में पहली बार करते हैं फर्स्ट टाइम, तो बैक में हमारा जो कलर है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट की तरफ चला जाता है। तो अगर हम फ्रंट लुक से करते हैं तो हमारा जो एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट हो जाएगा फ्रंट का। तो अगर बैक का हो जाता है तो उतना कुछ दिख के शो नहीं होगा, बट हम जब फ्रंट से स्टार्ट करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा ओवर दिखने लगेगा। तो इसीलिए आप लोग को बैक साइड से स्टार्ट करना है। तो देखिए हम फॉइल पेपर पैक करना स्टार्ट कर दिए हैं और फॉइल पेपर किस तरह से आप लोग को लगाना है आप लोग को मैं दिखाता हूँ। तो देखिए पहले हम लोग सेक्शन निकालेंगे एक, और सेक्शनिंग आप लोग को पतले सेक्शनिंग ही निकालना है और पतले सेक्शंस पर ही काम करना है। तो पतले सेक्शंस निकाल के हमें देखिए किस तरह से वीविंग निकाल रहे हैं। पतले पतले सेक्शंस का वीविंग निकाल लेना है। Then उसके बाद फॉइल पेपर को आपको कॉम्ब के जो टेलकॉम है वहाँ पर लगाना है और उसके बाद में रूट पर टच करके और आप लोग को फिर बाद में क्रीम लगाना है। तो आप लोग को फॉइल पेपर रूट पर टच करना है। क्रीम जो हम लोग लगा रहे हैं हाईलाइट्स का वो आप लोग को रूट पर टच नहीं करना है। और फिर क्रीम को जो हम अच्छी तरीके से हेयर्स पर लगाएंगे फॉइल पेपर के अंदर और फिर उसे पैक करेंगे। तो जब भी आप लोग फॉइल पेपर के अंदर जब आप लोग क्रीम को लगाएंगे तो आप लोग को ध्यान देना है कि आप लोग का जो क्रीम है वो प्रॉपर तरीके से लग जाना चाहिए।
क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे जो हेयर्स है उस पर प्रॉपर तरीके से हेयर पर हमारे क्रीम नहीं लग पाते, जिससे कि कभी-कभी पैची लुक आता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है और आप लोग को बहुत ही प्रॉपर तरीके से विविंग निकालते हुए ही आप लोग को क्रीम लगाना है। तो देखिए हमने फॉयल पेपर में अच्छे तरीके से लगाते जा रहे हैं। पहले हम ऊपर की तरफ ले रहे हैं, बाद में नीचे का जो लेंथ है वहाँ पर लगाना है। और आप लोग को ब्रश इस तरह से लगाना है कि हमारा बैक साइड में यानी कि जो नीचे तरफ का जो लेयर है हेयर्स का वहाँ पर भी अच्छी तरीके से लग जाए और फिर आप लोग को उसे फॉइल पेपर पैक कर देना है। तो फॉइल पेपर देखिए आपने कि मैं कोम की मदद से ही फॉइल पेपर को पैक कर रहा हूँ। तो इसी तरह आप लोग को पूरा धीरे धीरे करके स्टेप बाय स्टेप पूरा विविंग निकालते हुए हमें हाईलाइट्स करना है। तो ईयर टू ईयर की तरफ भी हम आएंगे और वहाँ पर भी किस तरह करना है मैं आप लोग को दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ तक आ चुके और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा नॉलेज पर और काफ़ी ज़्यादा यूज़ होने वाला ये हाईलाइट्स है। बहुत लोग को हाईलाइट्स चाहिए रहता है, लेकिन ज़्यादा उन्हें ओवर हाईलाइट्स नहीं चाहिए, चॉकलेट टाइप के लुक में हाईलाइट्स चाहिए। और कोई कोई ऐसा बोलता है कि उन्हें हाईलाइट्स चाहिए, दिखना चाहिए, दिखना भी नहीं चाहिए। बहुत लोग रहते हैं कि शो होना चाहिए लेकिन शो भी नहीं होना चाहिए। तो ऐसे टाइम पे हम क्या करते हैं, हम समझ में नहीं पाते कि हमें इनको किस तरह का कौन सा कलर करना चाहिए। तो सबसे बेहतरीन है 12.3, जो कि काफ़ी अच्छा शेड देता है हाईलाइट्स के लिए और कोई भी हेयर्स इसमें ड्राई नहीं होते, एकदम अमेजिंग सा लुक देता है। इसमें ड्राइनेस का कोई भी इशू नहीं होता। तो हम लॉरियल का जब भी 12.3 यूज़ करेंगे तो 30 वॉल्यूम से आप लोग को यूज़ करना है, काफ़ी बेहतरीन और अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो देखिए अब हम आ चुके हैं टॉप एरिया पर और वहाँ पर हम भी हम वीविंग निकालते जा रहे हैं और एक अच्छे तरीके से फॉइल पे लगा रहे हैं। तो फॉइल पर आप लोग को जब लगाना है तो कॉम टेलकॉम में लेना है और रूट के पास एकदम अच्छे तरीके से टेलकॉम से फॉइल पेपर को लगाना है। फिर उसके बाद में हम हमारा हाईलाइट्स लगाना स्टार्ट करेंगे और हाईलाइट्स आप लोग को ध्यान देना है कि स्कैल्प पे नहीं लगना चाहिए, क्योंकि इसमें 30 वॉल्यूम मिक्स है और जो हमारा कलर है वो माजी लिफ्ट का लिफ्टिंग है, तो ज़्यादा ओवर लिफ्ट कर देगा। जैसे कि स्कैल्प पर जब भी हमारा कोई कलर लगता है तो वो काफ़ी ज़्यादा लिफ्ट करता है, तो इसीलिए आप लोग को स्कैल्प छोड़कर ही लगाना है। अब आ चुके हम ईयर टू ईयर वाले सेक्शंस पर और वहाँ पर देखिए हम पतले पतले सेक्शंस पर ही वर्क कर रहे हैं। आप लोग का फॉइल पेपर चाहे थोड़ा एक्स्ट्रा लग जाए लेकिन आप लोग को पतले सेक्शंस ही लेना है, क्योंकि जब पतले सेक्शंस लोगे तो कलर काफ़ी अच्छी तरीके से आएंगे। और कभी भी पतले सेक्शंस लेने पर जब हम हाईलाइट्स करते हैं तो हाईलाइट्स हमारे पैची लुक नहीं आते, सब जगह इवन लुक आते हैं और सब जगह एक तरह का इवन वाला ही हमारा शेड मिलता है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए आप लोग को पतले सेक्शन पर ही वर्क करना है। ज़्यादा मोटे और थिक सेक्शन होने से क्या होता है कि जब हम कलर लगाते हैं तो मोटे सेक्शन होने की वजह से नीचे तक में हमारा जो कलर है वो पहुंच नहीं पाता, जिसके वजह से बाद में जब हम वॉश करते हैं तो एक पैची सा लुक आता है। तो मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि हम इसे किस तरह से निकालना है, किस तरह से इसे वॉश करना है, पूरा कुछ हम इसमें डिटेल में देखेंगे। तो चलिए step by step ear to ear पे हम लोग लगाते जा रहे हैं और जब हमारा लेफ्ट साइड का जो ear to ear sections complete हो जाए तब आप लोग को राइट साइड में आना है और वहाँ पर भी आप लोग को इसी तरह लगाना है। तो जब आप लोग का पूरा हाईलाइट्स कंप्लीट हो जाए तब आप लोग को बीच बीच में चेक करते रहना है कि हमें जितना शेड चाहिए था वो आ चुका है या नहीं, या फिर जो हम सबसे पहले फॉइल पेपर पैक किए थे वहाँ पर कितना आ चुका है। कभी-कभी ऐसे होते हैं कि हेयर्स जो हमारे नेप के एरिया है वहाँ पर बहुत जल्दी और ज़्यादा लाइट की तरफ वो शेड जाने लगता है। तो आप लोग क्या कर सकते हो कि शैम्पू चेयर पर बुलाकर आप लोग उसे जो फॉइल पेपर जहाँ पर हमारा कलर कंप्लीट हो चुका है उसको निकाल सकते हो और उसके बाद में उसे निकाल के थोड़ा सा वॉश कर दोगे पानी से तो बाद में वो उसका जो लिफ्टिंग है वो रुक जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। और जो हमारा कलर अभी तक नहीं आया है वहाँ पर आप लोग को फॉइल पेपर लगे रहने देना है और जब वो कलर वहाँ पर आ जाए तब आप लोग को उसे निकालना है। तो इस तरह आप लोग कर सकते हो, लेकिन आप लोग को चेक करते रहना है जो हमने सबसे पहला फॉइल लगाया वो और जो हमने लास्ट में लगाया है वो, जिससे कि हमें आइडिया मिलता रहेगा। तो देखिए हमारा फॉइल पेपर पूरी तरीके से पैक हो चुका है और अब हम इसमें यूज़ करेंगे थर्टी मिनट्स और थर्टी मिनट्स वेट करने के बाद में हम इसे वॉश करेंगे। तो थर्टी मिनट्स हम लोग वेट करेंगे और फिर उसके बाद में हम सबसे पहले नेप एरिया का जो सेक्शन है वहाँ से हम फॉइल पेपर निकालना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए हमारा शेड हमें जैसे कि चॉकलेट शेड चाहिए था वो आ चुका है। काफ़ी इजी मेथड से और काफ़ी इजी कलर मैंने आप लोग को बताया है। ये आप लोग जब भी अगर आप बिगिनर्स हो तो हाईलाइट्स कोई कह रहा है तो आप लोग ये कर दीजिए। ब्लॉन्डर यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है इसमें, काफ़ी अच्छा लुक आ जाता है चॉकलेट वाला लुक। तो फॉइल पेपर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सोच चुको कि पतले सेक्शंस पर आप लोग ज़्यादा फॉइल पेपर यूज़ कर पाओ, क्योंकि जो हेयर्स में जो कलर आएंगे वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से एक अमेजिंग लुक आएगा और बिल्कुल भी इस तरह नहीं लगेगा कि बहुत ज़्यादा ओवर लुक लग रहा है। तो देखिए आप लोग मैं एक एक फॉइल पेपर निकाल के दिखाते जा रहा हूँ। तो चलिए फटाफट हम फॉइल पेपर निकाल देते हैं और then उसके बाद में हम इसे करेंगे रिंस। रिंस यानी कि जो भी कलर्स लगे हुए हैं हम अच्छी तरीके से निकालेंगे। स्कैल्प पर कोई भी कलर लगा नहीं रहना चाहिए। देखिए हमारा फ्रंट में भी काफ़ी बेहतरीन सा आ चुका है। तो हम पूरा फॉइल पेपर निकालने के बाद में इसे करेंगे वॉश आउट और पूरा हम जो भी कलर लगाए हैं वो पूरा अच्छी तरीके से निकलना चाहिए। दोस्तों अगर आप लोग को कलर से रिलेटेड कोई भी डाउट रहेगा तो मेरा Instagram आईडी है हेयर स्टाइलिश रोहित, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ पर जाके आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो और आप लोग इसमें कमेंट्स भी कर सकते हो कि आप लोग को और किस कलर से रिलेटेड वीडियोस चाहिए। तो देखिए हम शैम्पू यूज़ करेंगे। शैम्पू आप लोग कलर प्रोटेक्शन शैम्पू यूज़ कर सकते हो और फिर उसके बाद में वॉश होने के बाद में हम इसमें मास्क यूज़ करेंगे। मास्क या फिर कंडीशनर भी आप लोग यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले शैम्पू then conditioner और फिर उसके बाद में हम आएंगे टॉवल ड्राई करेंगे। टॉवल ड्राई करने के बाद अच्छे तरीके से ब्लो ड्राई करेंगे और आप लोग शेड देख पा रहे हो कि काफ़ी बेहतरीन सा शेड आया है। तो जब भी कोई भी हाईलाइट्स कलर होते हैं तो स्टाइलिंग देनी बहुत ज़रूरी है। तो हम देखिए आयनिंग से इसे कर्ल्स वाला लुक दे रहे हैं। तो ब्लो ड्राई कंप्लीट होने के बाद में हम जब इसमें आयनिंग दे रहे हैं, आयनिंग देने के बाद में इसमें कर्ल्स करेंगे तो आप लोग देखोगे कि कितना अमेजिंग सा रिजल्ट आएगा और आप लोग को फ्रंट में लुक दिख भी रहा होगा कि कितना बेहतरीन सा शेड आ चुका है। दोस्तों अगर आप लोग को आयनिंग से कर्ल्स करने नहीं आता है तो आप लोग मेरा वीडियो देख सकते हो, पूरा डिटेल में है वीडियो कि हमें किस तरह से आयनिंग से उसे कर्ल्स करना है।
या फिर आप लोग टोंग मशीन है आप लोग के पास कर्ल्स वाली तो उससे भी आप लोग कर सकते हो। तो ये देखिए हमारा फाइनल रिजल्ट कितना अमेजिंग सा आया है फ्रंट में हमारा। अब हम इसमें लगाएंगे सीरम जो कि थोड़ा सा मॉइस्चर देगा और काफ़ी बेहतरीन सा रिजल्ट देगा। तो जब भी ब्लो ड्राई या फिर कोई भी स्टाइलिंग करो तो कर्ल्स ओपन करने के लिए आप लोग हमेशा सीरम यूज़ करिए। तो देख सकते हो कितना बेहतर सा शेड आया है और अब हम इस कर्ल्स को ओपन करते जा रहे हैं और हम इसको फ्रंट का भी लुक दिखाएंगे कि आप लोग को कितना बेहतरीन सा लग रहा है। कमेंट्स करके बताना। एकदम चॉकलेट वाला नेचुरल लुक आया है। जब भी देखिए इसे आप लोग कर्ल्स वगैरह करोगे और जब भी क्लिपिंग करोगे तो काफ़ी अच्छी तरीके से अंदर से लेकर पूरा टॉप एरिया तक एक बेहतरीन सा हाइलाइट्स मिल चुका है। तो अगर कोई बिगिनर्स है और उन्हें हाइलाइट्स करना है तो ये वाला ट्यूब यूज़ करिए, 12.3 काफ़ी बेहतर लुक देता है। आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताना। चैनल पे पहली बार विजिट किए हो तो सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.